नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. Short seller firm Hindenburg ने अडानी को लेकर एक और बम फोड़ दिया है। उसने दावा किया है कि modi के दोस्त की कंपनी से जुड़े खाते स्विस बैंक में हैं और उसके जमा 2600 करोड़ रुपए फ्रीज हो गए। मतलब अडानी उसे निकाल नहीं सकते। यह दावा बहुत ही हाहाकारी है और इसने कारोबारी दुनिया में तहलका मचा दिया है। देखिए, अडानी ग्रुप और हिंडनबर्ग के बीच चल रही तनातनी खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। एक तरफ हिंडनबर्ग एक के बाद एक अडानी को निशाने पर लिए जा रहा है, तो दूसरी तरफ अडानी से पहले भाजपा और modi की सरकार उसके बचाव में उतर आती है। सेठ की कंपनी हर बार केवल इतना बोलकर निकल जाती है कि हम इन आरोपों का खंडन करते हैं और ये दावे निराधार हैं। लेकिन इस बार एक बार फिर से हिंडनबर्ग ने अडानी पर हमला बोला है और पहले से कहीं ज्यादा मारक। हिंडनबर्ग की नई रिपोर्ट में दावा किया गया है कि स्विस बैंक ने अडानी ग्रुप के छह खातों में जमा 310 मिलियन डॉलर यानी 31 करोड़ डॉलर यानी 2600 करोड़ रुपए से ज्यादा की रकम फ्रीज कर दी है। मतलब हिंडनबर्ग दावा कर रहा है कि अडानी ने स्विस बैंक में खाते खोले हुए थे और न केवल खाते खोले हुए थे बल्कि उनमें हजारों करोड़ डाले भी हुए थे। लेकिन अडानी तो भाजपा के लिए राष्ट्रवाद का खंभा है, उन्हें या उनकी कंपनी या उनसे जुड़े लोगों को स्विस बैंक में खाता खोलने की क्या जरूरत पड़ गई? और खोलना ही था तो स्टेट बैंक में खोल लेते, पंजाब नेशनल बैंक में खोल लेते, केनरा बैंक में खोल लेते, इंडियन बैंक में खोल लेते, नहीं पसंद था तो यूनियन बैंक में खोल लेते। अच्छा, ये वाले बैंक तो पैसा लेकर भागने के लिए होते हैं ना, जैसे नीरव modi, विजय माल्या या संदेसरा भाग गए। खैर, कहने का मतलब ये कि अडानी ग्रुप स्विस बैंक में खाता चलाता है हिंडनबर्ग के दावे के मुताबिक। और भारत में स्विस बैंक को लेकर जो मान्यता है वो ये कि वहां लोग काला धन रखते हैं। खुद भाजपा भी स्विस बैंक के खातों को लेकर बवाल मचाती रही और अब पता चला है कि अपना दुलारा ही स्विस बैंक का दामाद बना हुआ था। लेकिन स्विस बैंक का खाता फ्रीज क्यों हुआ, इसके पीछे कारण क्या है? क्योंकि खाता फ्रीज होने का मतलब होता है कि रुपया आप निकाल नहीं सकते। और भाजपा वाले भाई लोग तो कहते हैं स्विस बैंक में खाता खोलते ही इसलिए हैं कि पैसा आया कहां से गया कहां को कुछ पता न चले। समझिए इसको। हिंडनबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि स्विस अधिकारी मनी लॉन्ड्रिंग के एक मामले की जांच कर रहे हैं। मनी लॉन्ड्रिंग मतलब हवाला, और सीधे शब्दों में कहें तो पैसा कहां से आया, किसको जा रहा है, सब सीक्रेट। हिंडनबर्ग कहता है कि स्विस क्रिमिनल कोर्ट ने अडानी समूह पर रिकॉर्ड्स का हवाला देते हुए हवाला का धंधा करने के आरोप लगाए हैं और ये आरोप इतने संगीन हैं कि स्विस अधिकारियों ने अडानी ग्रुप के खाते ही फ्रीज कर दिए।
तो क्या यह मामला हाल फिलहाल का है? जी नहीं। हिंडनबर्ग ने दावा किया है कि स्विस बैंक में अडानी के खातों की पड़ताल 2021 से चल रही है, तो इस पर पहली रिपोर्ट में क्यों नहीं बताया? इस पर हिंडनबर्ग का कहना है कि उसकी अपनी पड़ताल से पहले ही अडानी समूह के खिलाफ हवाला केस की तफ्तीश जारी हो गई थी, इसलिए उसे मामले की जड़ में जाने में समय लगा। हिंडनबर्ग ने यह भी बताया कि Swiss media outlet Gotham News ने इन आरोपों पर विस्तार से लिखा है। अब जरा सुनिए कि गोथम न्यूज ने अडानी ग्रुप के खिलाफ इतने गंभीर आरोपों पर क्या लिखा है। उसने लिखा है कि हिंडनबर्ग के अडानी ग्रुप पर आरोप लगाने से पहले ही जिनेवा पब्लिक प्रोसिक्यूटर का कार्यालय उनके खिलाफ जांच कर रहा था। ऐसा फेडरल क्रिमिनल कोर्ट यानी एफसीसी के एक फैसले से पता चलता है। अरबपति गौतम अडानी के कथित फ्रंटमैन से जुड़े 310 मिलियन डॉलर से अधिक की राशि 6 स्विस बैंकों में जमा है। स्विस मीडिया में मामले का खुलासा होने के बाद स्विट्जरलैंड के अटॉर्नी जनरल ऑफिस ने जांच का जिम्मा संभाल लिया। स्विट्जरलैंड के मीडिया आउटलेट ने स्विस क्रिमिनल कोर्ट रिकॉर्ड के वकीलों के हवाले से बताया कि कैसे अडानी से जुड़े लोगों ने संदिग्ध मॉरिशस और बरमूडा फंड में निवेश किया। इस फंड में खास तौर पर अडानी ग्रुप के ही स्टॉक थे। रिपोर्ट में बताया गया है कि स्विस अथॉरिटीज ने इस रकम को मनी लॉन्ड्रिंग यानी हवाला और सिक्योरिटीज फॉर्जरी इन्वेस्टिगेशन के हिस्से के रूप में पेश किया है। जैसे ही हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई कि अडानी ग्रुप स्विस बैंकों के जरिए हवाला के मामले में फंसा हुआ है और उसके खाते फ्रीज कर दिए गए हैं, भारत में अफरा तफरी मच गई। अब इतने बड़े मामले पर अडानी ग्रुप का जवाब सुनिए। जैसी की उम्मीद थी, उसके एक प्रवक्ता ने कहा कि हम इन निराधार आरोपों का पूरी तरह से खंडन करते हैं, इसको खारिज करते हैं। अडानी समूह का स्विस अदालत की किसी भी कार्यवाही से कोई संबंध नहीं है, न ही हमारी कंपनी के किसी भी खाते को किसी प्राधिकरण द्वारा जब्त किया गया है। इसके अलावा कथित आदेश में भी स्विस अदालत ने न तो हमारी समूह की कंपनियों का उल्लेख किया है, न ही हमें ऐसे किसी प्राधिकरण या नियामक निकाय से स्पष्टीकरण या जानकारी के लिए कोई अनुरोध प्राप्त हुआ है। ग्रुप ने कहा कि यह सब उसकी मार्केट वैल्यू गिराने के लिए किया जा रहा है। दरअसल हिंडनबर्ग और अडानी की अदावत बड़ी पुरानी हो चुकी है। देखिए, जनवरी 2023 में भी हिंडनबर्ग ने अडानी ग्रुप को लेकर बड़ा दावा किया था। तब उसने आरोप लगाया था कि अडानी ग्रुप शेल कंपनियों के जरिए अपने ही पैसों को फिर से अपनी ही कंपनियों में लगाकर शेयरों के दाम बढ़ाने की कोशिश करता है। इस आरोप के कारण अडानी ग्रुप के शेयरों को डेढ़ सौ अरब डॉलर का नुकसान हुआ था। Securities exchange board of India यानी sebi इस मामले की आज भी जांच कर रही है। लेकिन कमाल तो तब हुआ जब 10 अगस्त को हिंडनबर्ग ने इस मामले में sebi को भी घसीट लिया और उसने आरोप लगाया कि sebi की जांच संदेह के घेरे में है। क्यों? क्योंकि उसकी चेयरपर्सन माधवी पुरी बुच ने खुद अडानी ग्रुप के शेयरों में इन्वेस्ट कर रखा है, इसीलिए अडानी ग्रुप को लेकर उसकी जांच इतनी धीमी है। दावा किया गया कि अगर जांच तेजी से हुई तो खुद बुच इसमें फंस सकती हैं, माधवीपुरी बुच। कमाल की बात यह है कि अडानी पर लगाए गए इतने गंभीर आरोपों की जांच पूरी करने और निवेशकों की शंकाओं का जवाब देने के बजाय sebi ने हिंडनबर्ग को ही 46 पन्ने का कारण बताओ नोटिस भेज दिया। लेकिन इस पर 1 जुलाई 2024 को अपने एक ब्लॉग पोस्ट में हिंडनबर्गresearch ने कड़ी प्रतिक्रिया जाहिर की। उसने कहा, नोटिस में बताया गया है कि उसने adanigroup पर लगाए गए आरोपों को लेकर नियमों का उल्लंघन किया है। sebi ने आरोप लगाया है कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में पाठकों को गुमराह करने के लिए कुछ गलत बयान शामिल हैं, लेकिन इस पर बचाव की मुद्रा में आने के बजाय हिंडनबर्ग ने sebi पर ही कई तरह के आरोप लगा दिए थे और अब तो उसने सीधे-सीधे adanigroup पर swissbank में खाता रखने और हवाला का धंधा चलाने का आरोप लगा दिया है। अब जरा देखा जाए कि इसकी जांच होती है या हिंडनबर्ग पर नए आरोप लगाए जाते हैं। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर दीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।